नमस्ते साथियों, आप सभी का एक बार पुनः आपके अपने इस YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम कक्षा12 के हिंदी साहित्य विषय में शामिल काव्य दोष प्रकरण पर बात करेंगे। और काव्य दोष प्रकरण के ये जो वीडियो है, ये आठ काव्य दोष आप जो देखेंगे, ये राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाने योग्य हैं, blue print पर आधारित हैं और अभिनव सरोवा बना रहे हैं, रिकॉर्ड कर रहे हैं। हाँ, ये जो सबसे लास्ट में जो लाइन लिखनी थी वो सबसे पहले लिख दी, अमल फरमाइएगा। देखते हैं आगे, आपकी खिदमत में पेश है काव्य दोष, परिभाषा, प्रकार और फिर इसके भेद देखते हैं कि किसी पदार्थ में किसी भी प्रकार की कमी होना ही क्या कहलाता है, दोष कहलाता है। अतएव यदि किसी काव्य काव्य में किसी प्रकार की कमी पाई जाती है तो उसे काव्य दोष कहा जाता है। जहां काव्य का भाव ग्रहण करने में कोई बाधा उत्पन्न हो जाए या कोई गतिरोध आ जाए तो साहित्य शास्त्र की भाषा में उसे दोष कहा जाता है। अगली एक परिभाषा और देखें कि काव्य में वर्ण, शब्द, वाक्य गठन, अलंकार, रस, छंद इत्यादि का समुचित प्रयोग नहीं होने पर, मतलब जो उचित है, समुचित का मतलब जो सम्यक दृष्टि से उचित है, ऐसा प्रयोग नहीं होने पर बाधा उपस्थित होती है और रचना का सौंदर्य एवं महत्व घट जाता है। इससे क्या होता है, काव्य दोष से क्या होता है, काव्य दोष का फर्क क्या पड़ता है कि इससे रचना का सौंदर्य और उसका महत्व कम हो जाता है। सारांश में कि ऐसे तत्व जो किसी काव्य में रस, गुण, अलंकार आदि साहित्यिक तत्वों को नष्ट करते हैं एवं मुख्य अर्थ को नष्ट करते हैं, उन तत्वों को ही काव्य दोष कहा जाता है। कि किसी काव्य में रस, गुण, अलंकार इत्यादि साहित्यिक तत्वों को नष्ट करने वाले तत्वों को ही काव्य दोष कहा जाता है। इनका वर्गीकरण निम्न तीन आधारों पर किया जाता है। एक तो शब्दगत या पदगत दोष, मतलब शब्द में दोष होता है। एक अर्थगत दोष अर्थात अर्थ में दोष है, और तीसरा रसगत दोष है जो कि काव्य शास्त्र की दृष्टि से माना जाता है। पहला देखिए, शब्दगत दोष कौन से होते हैं कि जब किसी रचना में व्याकरण से संबंधित कोई दोष पाया जाता है तो उसे शब्द दोष या पद दोष कहा जाता है। कौन, किससे संबंधित है? व्याकरण से संबंधित। जैसे कुमुदिनी खिल गया, अब कुमुदिनी चूंकि स्त्रीलिंग है इसलिए कुमुदिनी खिल गई, यहाँ गई होना चाहिए था, या बाल रवि को देखी, है ना, तो कुमुदिनी खिल गया बाल रवि को देखी, तो ये गई शब्द जो है ये यहाँ पर अनुचित है, व्याकरण की दृष्टि से ये दोष, इसमें दोष है, इसलिए यहाँ पर शब्दगत दोष माना जाएगा। कि विवेच्य पद में कुमुदिनी स्त्रीलिंग शब्द है, जबकि कवि द्वारा गया पुल्लिंग क्रिया का प्रयोग कर दिया गया है, अतः यहाँ पर व्याकरण संबंधी त्रुटि होने के कारण शब्दगत दोष माना जाएगा।
एक और देखें कि आपसी सौजन्य से सौजन्यता देखी जाती है कहीं, यहाँ सौजन्यता शब्द है ना वो गलत है, ये वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध है, इसलिए ये भी शब्दगत दोष की श्रेणी में माना जाएगा। अगला भेद था अर्थगत दोष, कि जब किसी रचना में एक ही अर्थ को प्रकट करने के लिए अनेक अनावश्यक शब्दों का प्रयोग कर दिया जाता है, मतलब जितनी जरूरत थी एक शब्द से हमारा काम चल रहा है तो उसके पर्यायवाची शब्द रखने की जरूरत कहाँ है, लेकिन यदि ऐसा रख दिया जाता है तो वहां अर्थगत दोष माने जाते हैं। जैसे बांधो जल निधि नीर निधि जलधि सिंधु वारिश। अब यहाँ देखिए जल निधि समुद्र, नीर निधि समुद्र, जलधि समुद्र, सिंधु समुद्र, है ना, और वारिश, वारी का मतलब जल और वारी का ईश वो भी समुद्र। तो जब जल निधि को बांध दिया तो इन शब्दों की ये प्रयोग करने की आवश्यकता ही नहीं थी, इसलिए यहाँ पर कौन सा दोष है, अर्थगत दोष की श्रेणी में आएगा। मूल रूप से काव्य दोष क्या होगा वो आगे देखते हैं कि प्रस्तुत पद में कवि ने एक समुद्र के अर्थ को प्रकट करने के लिए उसके अनेक पर्यायवाची शब्दों का प्रयोग किया है, अतएव अनावश्यक शब्द होने के कारण यहाँ अर्थगत दोष माना जाता है। अगला एक और देखें उदाहरण कि हम रविवार के दिन यहाँ आएंगे। अब रविवार शब्द आपने काम में ले लिया तो दिन शब्द के प्रयोग करने की कोई जरूरत ही महसूस नहीं होती आता है, लेकिन यहाँ जो भी वक्ता है या लेखक है उन्होंने रविवार और दिन दोनों का प्रयोग कर दिया है, इसलिए ये शब्द यहाँ पर अर्थगत दोष माना जाएगा। आगे आते हैं वाक्यगत या रस दोष, कि जब किसी रचना में क्रम भंग भंग संबंधी दोष पाया जाता है, मतलब शब्दों को जो पहले लिखा जाना चाहिए था उसे बाद में लिख दिया, बाद में लिखा जाना चाहिए था उसे पहले लिख दिया, इस प्रकार से जो क्रम का भंग हो, हो जाता है तो वहां पर क्या माना जाता है, या पदों का सही क्रम पर प्रयोग नहीं किया जाता है तो वहां वाक्य दोष या रस दोष माना जाता है। कि अमानुषी भूमि अवानरी करो, कि अब अमानुषी मतलब मनुष्यों से रहित रही, एक अर्थ नहीं कि जहाँ जिस भूमि पर मनुष्य नहीं अर्थात मनुष्यों से रहित भूमि को बंदर या वानर विहीन कर दूंगा, नहीं, वानर विहीन कर दूंगा, ये रावण का कथन था। तो यहां पर ये नहीं था कि अबानरी भूमि ये मतलब बंदरों से रहित कर दूंगा, उसका मतलब ये था बंदर और मनुष्यों से रहित, कि विश्व विवेच्य पद में रावण कहना चाहता है कि इस भूमि को मनुष्यों व वानरों से रहित कर दूंगा। राम रावण के युद्ध में कि मैं मनुष्यों को और रावणों वानरों को सबको मार दूंगा, लेकिन अमानुषी भूमि कि मनुष्यों से रहित भूमि अबानरी करो, वहां बंदर विहीन कर दूंगा, तो ऐसा तो नहीं हो सकता। परंतु भूमि शब्द का गलत स्थान पर प्रयोग होने के कारण पाठक इस पद का अर्थ ग्रहण करता है कि मैं मनुष्यों से रहित इस भूमि को वानरों से रहित कर दूंगा, अतएव यहाँ रस दोष या वाक्य दोष माना जाता है। भीड़ में चार जयपुर के लोग थे। अब जयपुर चार थोड़ी है, जयपुर तो बेचारा अकेला ही है। जयपुर कितने हैं? एक, और जयपुर के चार लोग थे। यहाँ क्या होगा? भीड़ में जयपुर के, यहाँ चार शब्द आना चाहिए था। यहाँ क्या होना चाहिए था? चार। यहाँ आप हंस पद लगाकर लिख सकते हैं, भीड़ में जयपुर के चार लोग थे, तब तो ये वाक्य क्या है? निर्दोष है, किसी प्रकार का कोई काव्य दोष नहीं है। लेकिन चार, अब जैसे मान लो कोई कहे कि एक फूल की माला दो, एक फूल की माला दो, अब आप समझ सकते हैं कि एक फूल की माला कब बनने लगी हुई, यहाँ होना क्या चाहिए था? फूल की या फूलों की एक माला दो, यहाँ फूलों की, यहाँ एक शब्द होता तो सही रहता है, तो वहां निर्दोष हो जाता है। और यदि नहीं है तो फिर रस दोष या वाक्य दोष उसमें माना जाता है। अब देखिए पहला ही जो दोष है वह है श्रुति कटुत्व। श्रुति का मतलब होता है सुनने में, कटुत्व का अर्थ है कड़, कड़वा, थोड़ा सा थोड़ा सा मुश्किल, थोड़े कानों में खटकने वाली चीजें, कि कवि जहां पर कठोर वर्णों का प्रयोग करता है और वे सुनने में अच्छे नहीं लगते तथा कानों में खटकते हैं, तो वहां श्रुति कटुत्व काव्य दोष माना जाता है। पहचान के लिए जब किसी पद में संयुक्त वर्णों, मूर्धन्य वर्णों का प्रयोग अधिक किया गया हो तो वहां श्रुति कटुत्व काव्य दोष माना जाएगा। मूर्धन्य वर्ण कौन से हैं आप यहाँ देख सकते हैं। टे वाली पंक्ति जो है, टे, ठे, डे, ढे, ने, ये जो वाली पंक्ति है ये क्या कहलाती है? मूर्धन्य वर्ण कहलाते हैं। और ये जहां कहीं आते हैं वहां पर श्रुति कटुत्व काव्य दोष माना जाता है। ये देखिए आप, भर्त्सना से भीत हो बाल चुप तब चुप हो गया, तो भर्त्सना से भीत हो, है ना, तो यहाँ पर थोड़ा सा सुनने में ये चीजें कड़वी लगती है। त्रिया अलग चक्षु स्रवा डसे परत ही दृष्टि, है ना, त्रिया अलग चक्षु स्रवा, चक्षु स्रवा वैसे कहते हैं सांप को, कि एक जैसे त्रिया, त्रिया कहते हैं स्त्री को, कि स्त्री की अलग और सांप की नजर, सांप ये दृष्टि पड़ते ही डस जाते हैं। या अगला प्रश्न है कि पावन पद वंदन करके प्रभु कब कात्यार्थ मुझसे मिले मुझसे, तो यहाँ पर कात्यार्थ शब्द आ गया। आगे कह रहे हैं कि कवि ने कठिनतर कर्म की करते नहीं हम धृष्टता, कवि के कठिनतर कर्म की करते नहीं हम धृष्टता, पर क्यों न वितो विषयोत्कृष्टता करती विचारोत्कृष्टता। तो ये जो शब्द आते हैं ये शब्द बड़े सुनने में कठिन है, कड़वे हैं, या इनको सुनना थोड़ा सा सुनने में खटकते हैं ये, तो इसलिए श्रुति कटुत्व दोष माना जाएगा।
अब है ग्राम्यत्व दोष, मतलब गांव में जो भाषा बोली जाती है, आ, आम बोलचाल की भाषा, उस भाषा के शब्दों का यदि किसी साहित्य के पद में प्रयोग होता है तो वहाँ ग्राम्यत्व काव्य दोष माना जाता है। देखते हैं क्या है परिभाषा कि जब किसी रचना में ग्रामीण या बोलचाल की भाषा के शब्दों का प्रयोग करता है तो उसे प्रांतीय या देशज शब्द आ जाने से ग्राम्यत्व काव्य दोष माना जाता है। कि जब कोई कवि अपनी रचना में गांव की बोलचाल की भाषा के शब्दों का प्रयोग करता है तो वहां ग्राम्यत्व दोष। देखे कि मुंड पर मुकुट धरे सोहत है गोपाल। अब मुंड का मतलब क्या होता है आप समझते हो, मुंडो है ना, तो सिर पर, टूटी खाट पर टपक टपकत टटिया टूटी, तो यहाँ पर टटिया का मतलब क्या था, उसकी छप्पर जो था वह है कि हेरत हेरत हरि क्यों रस खान बतायो न लोग न लोग लुगायन। लुगायन गांव की भाषा का शब्द है, स्त्रियों के लिए लुगाई शब्द है। जैसे कैसे कहते हो इस द्वार पर फिर कभी न आऊंगा, तो द्वार का मतलब द्वार, तो ये ग्राम्यत्व काव्य दोष से भरे पड़े हैं। पड़े झटोले पे रहे नींद न आई रात। झटोला का मतलब छोटा चारपाई का छोटा हिस्सा, हम कह सकते हैं छोटा रूप, छोटा अवतार। कलिष्टत्व, जहां अर्थ ग्रहण करने में बहुत दिक्कत आती है, कई सारे चीजें मिलकर एक नया अर्थ प्रकट करती हैं, वहां पर क्या होता है, क्लिष्टत्व काव्य दोष है। कि जब किसी काव्य में ऐसे शब्दों का प्रयोग कर दिया गया हो कि सामान्य पाठक तो क्या, बड़े-बड़े विद्वान भी कठिनता से उसका अर्थ ग्रहण कर पाते हैं, तो वहां कलिष्टत्व काव्य दोष माना जाता है। पहचान के लिए जहां कई शब्द आपस में मिलकर किसी एक अर्थ को प्रकट करते हैं, वहां कलिष्टत्व काव्य दोष माना जाएगा। जैसे अजा सहेली तासूरी पूता जननी भरतार ताके सुत के मित्र को भजिए बारंबार। अब यहाँ ये बात कृष्ण के लिए कही गई है, आप पूरे पद को दो बार नहीं सात बार पढ़ सकते हैं, कृष्ण का कहीं जिक्र नहीं है, कहीं नाम ही नहीं है, बावजूद इसके इसका अर्थ कृष्ण निकल रहा है। तो ऐसे जो कठिन या कई सारे गुण धर्म मिलकर जब एक नया अर्थ प्रकट करते हैं और उस अर्थ को ग्रहण करना किसी भी सामान्य बुद्धि वाले व्यक्ति के वश का रोग न हो, वश की बात न हो, तब वहां कलिष्टत्व काव्य दोष माना जाता है। अजा होता बकरी की सहेली, सहेली का तासु, सहेली मतलब भेड़, भेड़ का रिपु, रिपु का मतलब दुश्मन, और दुश्मन मारे चूरूर मा सिकरेर झुंझुनू को मारे नल पर तो जाने भरूट रहे, और रिपु कौन होवे, भेड़ को दुश्मन कौन होवे, भरूट होवे। और ता जननी भेड़ की जननी, धरती धरती का भरतार, और भरतार के ता के सुत, उस भरतार के सुत मतलब अर्जुन, अर्जुन के मित्र, मित्र कौन है, अर्जुन का मित्र अब आप देख लो कौन है, कृष्ण। तो कृष्ण को भजिए बारंबार।
है ना। तो इसलिए यहाँ कृष्ण अर्थ निकला, लेकिन बड़ी मुश्किल से कहाँ बकरी से शुरू किए हमने और कहाँ कृष्ण तक पहुंचे, तो वहाँ क्लिष्टत्व काव्य दोष माना जाता है। अप्रतित्व काव्य दोष, जब किसी पद में ऐसे शब्दों का प्रयोग कर दिया जाता है कि मुख्य अर्थ में तो वह शब्द कोई अन्य स्थान अर्थ प्रकट करता है, लेकिन साहित्यिक या शब्दकोशीय, साहित्यिक या शब्दकोश के आधार पर उसका अन्य एक अर्थ और निकलता है, तो वहाँ अप्रतित्व दोष माना जाता है, क्योंकि वह शब्द मूल रूप से या आम तौर पर किसी अन्य अर्थ को प्रकट करता है, लेकिन शब्दकोश या साहित्य के नजरिए से वो कोई अन्य अर्थ प्रकट करता है, तो वहाँ अप्रतित्व काव्य दोष माना जाता है। देखते हैं कि शब्दकोश के अनुसार एक ही शब्द के एकाधिक अर्थ होते हैं, एक से ज्यादा होते हैं, आप समझ सकते हैं कर कर कर, लेकिन व्यवहार में वह शब्द किसी एक अर्थ विशेष को प्रकट करने लग जाता है, किंतु कवि अपनी रचना में उस लोक प्रचलित अर्थ को तो छोड़ देता है और उसके साहित्यिक अर्थ को या कोई अन्य अर्थ को या साहित्यिक अर्थ को ग्रहण करने लग जाता है, तो वहां अप्रतित्व काव्य दोष माना जाता है। जैसे विषमय यह गोदावरी अमृतन को फल देते। विष का अर्थ हम आमतौर पर क्या मानते हैं? जहर मानते हैं। अब लोक प्रचलित भाषा में क्या है? जहर, कि जहर से भरी हुई यह गोदावरी अमृत रूपी फल प्रदान करती है। अब कोई भी सामान्य बुद्धि या कोई भी मनुष्य इस बात का ऐतराज कर सकता है, अपनी आपत्ति दर्ज करवा सकता है कि यार जहर से भरी हुई नदी अमृत रूपी फल कैसे दे सकती है। तब हम इसके दूसरे अर्थ पर जाते हैं और दूसरा अर्थ क्या कहता है, विष का एक अन्य अर्थ जल भी होता है। आपको बता दें विष का एक अन्य अर्थ क्या होता है, जल भी होता है। तब यहाँ इसका अर्थ निकलता है कि जल से भरी हुई यह गोदावरी नदी अमृत रूपी फल देती है, बिल्कुल पीने के लिए, फसल के सिंचाई के लिए इत्यादि, है ना। तो हम कह सकते हैं कि ये वाक्य सही है, क्योंकि हमने विष का अर्थ क्या ग्रहण करना है, जल ग्रहण करना है। यदि जहर करेंगे तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर लोक प्रचलित अर्थ के स्थान पर जब साहित्यिक अर्थ प्रकट किया जाता है तो वहां अप्रतित्व काव्य दोष माना जाता है। आगे चलते हैं कि प्रस्तुत पद में विष शब्द लौकिक अर्थ में जहर के अर्थ में रूढ़ हो गया है, किंतु कवि ने यहाँ विष शब्द को शब्दकोश के अनुसार जल अर्थ ग्रहण करने में लगा लिया। इस प्रकार लौकिक व्यवहार के विपरीत अर्थ प्रकट करने के कारण यहाँ अप्रतित्व काव्य दोष माना जाएगा। जैसे पुत्र जन्म उत्सव पर स्पर्श किन्न बहु गया, स्पर्श का अर्थ होता है छूना, किसी भी चीज को इस प्रकार से छूना। तो यदि बेटे के जन्म पर गायों को छुआ छुआ गया, जी यार ये क्या क्या बात कर रहे हो आप, तो हम कहेंगे कि बेटे के जन्म या पुत्र के जन्म का जो उत्सव मनाया गया उस उत्सव पर बहुत सी गायों का दान किया गया। स्पर्श का दूसरा अर्थ दान भी निकलता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अप्रतित्व काव्य दोष कि सामर्थ्य नहीं जहां शोध की क्षमा वहां निष्फल है। ये रामधारी सिंह दिनकर की कुरुक्षेत्र रचना का ये तीसरे सर्ग से लिया गया, ली गई पंक्ति है। तो शोध का अर्थ वैसे तो होता है अनुसंधान, लेकिन यहां इसका अर्थ किसके अर्थ में लिया गया है? बदले के रूप में, कि जहां सामर्थ्य नहीं जहां शोध की, कि जहां बदला लेने की सामर्थ्य नहीं है क्षमा वहां निष्फल है, कि वहां पर क्षमा माफ करना निष्फल है। इसलिए यहाँ पर क्या होगा? अप्रतित्व काव्य दोष, क्योंकि लोक प्रचलित अर्थ ग्रहण नहीं किया गया, अन्य अर्थ ग्रहण किया गया। भूलुंठित कलरव तुल्य उसका शीश लौटना पड़ा। कलरव का अर्थ होता है पक्षियों का कोलाहल, लेकिन यहाँ पर कलरव का अर्थ क्या है? कोयल से है, इसलिए कौन सा? अप्रतित्व काव्य दोष। पांचवा है दुष्क्रमत्व, मतलब क्रम जो था वो दूषित हो गया। देखते हैं क्या होता है, कैसे होते हैं दूषित, कि जब किसी रचना में दो या दो से अधिक कथनों का प्रयोग सामाजिक मान्यताओं के विपरीत क्रम में कर दिया जाता है तो वहां दुष्क्रमत्व काव्य दोष माना जाता है। अर्थात सामाजिक मान्यता के अनुसार जो बात पहले कहनी चाहिए थी वह तो बाद में कही जाती है, और जो बाद में कहनी चाहिए उसे पहले कहा जाता है, तो वहां दुष्क्रमत्व मतलब क्रम का दूषित हो जाना दुष्क्रमत्व दोष माना जाता है। देखिए उदाहरण कितना प्यारा उदाहरण है कि नृप मोके है दीजिए अथवा मत गजेंद्र। हे राजा, मैं कहता हूं कि मुझे है, है का अर्थ होता है घोड़ा, है का अर्थ क्या होता है? मुझे घोड़ा दीजिए, और घोड़ा नहीं है तो कोई बात नहीं, हाथी दे दीजिए। आप समझ सकते हैं कि हाथी घोड़े से ज्यादा कीमती है, ज्यादा मूल्यवान है। जिस व्यक्ति के पास घोड़ा नहीं है वह हाथी कहां से देगा? बात, असल बात क्या थी, जिस व्यक्ति के द्वारा ये घोड़ा और हाथी मांगे जा रहे हैं उसने पहले हाथी मांगा और कहा कि मुझे हाथी दीजिए, हाथी नहीं है कोई बात नहीं, घोड़ा दे दीजिए। हे राजा, आप मुझे हाथी दीजिए और हाथी नहीं हो तो घोड़ा दे दीजिए। लेकिन बात को यहाँ क्रम उल्टे पुल्टे होने से क्या हुआ कि नृप मोह कहे है दीजिए, हे नृप मैं कहता हूं कि मुझे एक घोड़ा दीजिए, और अथवा मत गजेंद्र, और घोड़ा नहीं है तो वो एक मद मस्त हाथी दे दीजिए। यहाँ याचक के द्वारा पहले हाथी मांगा जाना चाहिए था, और हाथी नहीं मिलने की स्थिति में कवि ने की स्थिति में घोड़ा, लेकिन कवि ने इसे विपरीत क्रम में रख दिया, अतः यहाँ दुष्क्रमत्व दोष माना जाएगा। मतलब क्या हुआ, जो इसका क्रम है वह दूषित हो गया है। एक इसके अलावा जैसे मान लो कोई कहे कि मुझे पांच रुपए दे दो, मुझे पांच रुपए दे दो, और पांच नहीं है तो कोई बात नहीं दस दे दो, ऐसा नहीं हो सकता। उसने पहले दस मांगे, दस नहीं है तो कोई बात नहीं बेटा पांच दे दो, ऐसे देखते हैं। ओह आ गया कि पैसे दे दो पांच, नहीं तो दस ही दे दो, कि पैसे दे दो पांच नहीं तो दस ही दे दो। लेकिन यहाँ दुष्क्रमत्व है, काव्य दोष है, जिस भी व्यक्ति ने मांगे, पहले उसने दस मांगे, दस नहीं है तो पांच दे दो, ये कहा था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। यहाँ दिखाई ये दे रहा है कि पहले से दे दो पांच और पांच नहीं है तो दस दे दो, दो जबकि पांच ही नहीं है तो दस कहाँ से दिए जा सकते हैं। मारुत नंदन मारुत को मनराज, मन को खगराज को वेग लजायो। मारुत नंदन का अर्थ है हनुमान। हनुमान ने हवा का वेग लजा दिया, मन का वेग लजाया और खगराज का, मतलब इन तीनों चीजों को पीछे छोड़ दिया। किसने? हनुमान ने, जब वो लंका पर चढ़ाई करने जाते हैं। अब एक बात समझिए, मारुत का अर्थ होता है हवा, हवा का वेग बहुत तेज है। खगराज का इस एक नंबर पे सबसे कम वेग किसका है? मारुत का। एक नंबर पे आप इसे रखिए, दो नंबर पे खगराज को रखिए और नंबर तीन पर मन को रखिए, क्योंकि आपका मन एक पल में मुझ तक, आपके ननिहाल तक, आपकी बुआ जी तक, मामा जी तक, जहां आप चाहे वहां पहुंच सकते हैं। तो इसलिए मन का वेग सबसे ज्यादा है। अब देखो, बात कीजिए दोबारा कि जब हनुमान ने हवा के वेग को या हवा को पीछे छोड़ दिया और आगे बढ़े, हवा से भी तेज गति से दौड़े और मन से भी तेज गति से दौड़े, मतलब जिस स्पीड से, जिस गति से मन दौड़ता है उससे भी ज्यादा गति से हनुमान दौड़ रहे हैं। इसका मतलब दुनिया की सबसे फुर्तीली चीज हो गई। जब सबसे फुर्तीली चीज हनुमान हो गए तो फिर खगराज या गरुड़ की आवश्यकता ही कहाँ थी, है ना। तो ये अनावश्यक शब्द यहाँ काम में आया है, या हम कहें कि ये क्रम भंग हो गया। मारुत को खगराज को मन को वेग लजायो। सबसे पहले यहाँ पर आना चाहिए था मारुत का, फिर होता खगराज का और फिर होता मन का, तब ये वाक्य समुचित बनता। अब ये काव्य दोष से रहित नहीं है, ये दोष युक्त है और निर्दोष करने के लिए इसे मन को बाद में होना चाहिए था, लेकिन कवि की कुछ शर्तें हैं, उसका अपना एक नजरिया होता है, उसी हिसाब से उन्होंने लिखा है। आगे देखते हैं, वज्र सा की लोह सा की शैल की शिला पर। जब कोई चीज वज्र के जैसी हो गई तो लोहे से तो मजबूत होता है वज्र, तो इसका मतलब लोहा को, शैल को, इनको काम में लेने की आवश्यकता ही शेष नहीं रहती, इसलिए दुष्क्रमत्व है। अंतिम दो पदों में मन और वज्र शब्द का प्रयोग कर दिए जाने के बाद अन्य शब्दों के प्रयोग करने की आवश्यकता ही नहीं रह जाती, अतः इनमें दुष्क्रमत्व काव्य दोष माना जाएगा। अक्रमत्व, अक्रम, यह वहां पर क्रम नहीं है कि जब किसी पद में एक शब्द का विपरीत क्रम पर प्रयोग कर दिया जाता है तो वहां शब्द तो अर्थात जो शब्द वाक्य में जिस स्थान पर लिखा होना चाहिए वहां उसे नहीं लिखकर किसी अन्य स्थान पर लिख दिया जाता है तो वहां अक्रमत्व काव्य दोष माना जाता है। कहने का तात्पर्य है कि यदि किसी पद में क्रम भंग संबंधी अशुद्धियां पाई जाती हैं तो वहां काव्य दोष माना, अक्रमत्व काव्य दोष माना जाता है। दुष्क्रमत्व में क्या था, पूरा पद अलग अलग हुआ था, ठीक है। यहाँ एक शब्द होगा सिर्फ। यहाँ देखिए कि विश्व में लीला निरंतर कर रहे हैं मानवी। अब मानवीय शब्द मतलब मानवीय लीला, ये लीला शब्द यहाँ होना चाहिए था, एक शब्द, तो एक शब्द के कारण से तो अक्रमत्व है, पूरा पद जाता है यदि इतना इतना निकल के, तब वहां क्या होता, दुष्क्रमत्व है। पत राखो पति राधा मेरी, तो पति राधा नहीं राधा पति, बस इन दोनों शब्दों को उल्टा सीधा करना था। विश्व में मिलते नहीं है वीर भीम समान के, भीम के समान, भीम के समान वीर, तो यहाँ क्या हो जाता, एक शब्द की वजह से हुआ है तो अक्रमत्व काव्य दोष माना जाएगा। सातवां देखते हैं च्युत संस्कृति दोष, कि जब कोई शब्द व्याकरण के नियमों के विरुद्ध प्रयुक्त होता है तब भाषा के संस्कार गिर जाते हैं, अर्थात च्युत हो जाते हैं, भटक जाते हैं, के कारण वहां च्युत संस्कृति काव्य दोष माना जाता है। कि क्षण भर रहा उजाला में, अब उजाला नहीं में नहीं उजाले में, क्षण क्षण भर रहा उजाले में होता तो इस प्रकार का व्याकरण का कोई नियम वहां बाधित नहीं होता और जो दोष मुक्त हो जाती है बातें। तत्व वचन जब सीता बोला तो सीता बोला नहीं, सीता के सीता बोली। लिंग क्रिया ये सारी चीजें आपस में वचन, इन चीजों का ध्यान रखते हुए, और जब कभी लिंग का, कहीं वचन का और कहीं काल का, यदि इन तीनों में से किसी एक का युक्ति युक्त या सही ढंग से प्रयोग नहीं हो रहा है तो वहां पर आप क्या मानेंगे, वहां पर आपको और ये काव्य दोष च्युत संस्कृति काव्य दोष मानना पड़ेगा। कि फूलों की लावण्यता देती है आनंद, तो फूलों की नहीं, फूलों का लावण्य देता है आनंद, देती है नहीं देता है आनंद, क्योंकि आनंद हमेशा दिया जाता है, पुल्लिंग है। राज्य विराजे मख भूमि में थे, अब राज्य नहीं राजा विराजे, राजा, वहां राजा शब्द होना चाहिए था, इसलिए यहाँ पर च्युत संस्कृति काव्य दोष माना जाएगा। अश्लीलत्व दोष, अश्लीलत्व दोष का मतलब है जिसको देख कर, सुनकर, पढ़कर मन में घृणा के भाव आ जाए, जुगुप्सा आ जाए, तो वहां पर क्या माना जाएगा, अश्लीलत्व काव्य दोष। देखिए कि जब कवि घृणास्पद, लज्जास्पद या मतलब घृणा बढ़ाने वाले, लज्जा बढ़ाने वाले या अमंगल सूचक शब्दों का प्रयोग कर देता है जिससे काव्य में फूहड़पन या भद्दापन आ जाता है, वहां अश्लीलत्व काव्य दोष माना जाता है। कि लगे थूक कर चाटने अभी अभी श्रीमान, अब इस वाक्य को पढ़ने से ही मन में एक घृणा की उपस्थिति होती है, तो इसलिए यहाँ पर क्या कौन सा अश्लीलत्व है कि रावण के दरबार में स्थित आनंद का पाद, पाद का मतलब यहाँ पर इसे पद से, लेकिन पाद अपान वायु का प्रतीक होने के कारण से ये क्या हो जाएगा, अश्लील की श्रेणी में आ जाएगा। मतलब जो कहते हैं ना गैस निकालना, तो वो गैस निकालने के लिए पाद शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ यदि वो अर्थ ग्रहण कर लिया जाता है, इसलिए क्या होता है यहाँ पर अश्लीलत्व काव्य दोष। हालांकि पाद का मुख्य अर्थ तो क्या था, पैर, और पैर के लिए तो ये ठीक है, लेकिन यहाँ दूसरा अर्थ ग्रहण किया जाता है, अतः यहाँ पर अश्लीलत्व काव्य दोष ही माना जाएगा। तो आज के लिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है, और मैं समझता हूँ कि यदि आपने ये आठों काव्य दोष ढंग से देख लिए, तीनों आधार देख लिए, इसकी परिभाषा देख ली, तो काव्य दोष से संबंधित कोई भी प्रश्न आए आप बेझिझक बहुत ही आराम से, सहूलियत से उसका जवाब देने में अपने आप को समर्थ पाएंगे। इसलिए अब अनुमति देवें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्ते, धन्यवाद।